तो दोस्तों, आज तारीख हो गई है 16 दिसंबर की, साथ ही में दिन है शुक्रवार का, वहीं हिंदी तारीख है कृष्णा अष्टमी और महीना चल रहा है पौष का। तो आज दिन भर के मुख्य समाचार और बड़ी खबरें आपके लिए हाजिर हैं। आज की पहली बड़ी खबर आ रही है चैनलों के बैन होने को लेकर। जानकारी के मुताबिक सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने अभी हाल ही में बीते गुरुवार को एक बड़ी कार्रवाई करते हुए चौरासी ऑनलाइन चैनलों को भारत में बैन कर दिया है। बताया गया इन चैनलों पर गलत सूचना फैलाने का आरोप है। इसके अलावा पाँच टीवी चैनलों पर भी अस्थायी रूप से प्रतिबंध लगाया गया है। वहीं दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है दुनिया की सबसे महंगी फिल्म को लेकर। जानकारी के मुताबिक दुनिया की सबसे महंगी film Avatar the way of water release होने जा रही है। बताया गया इस मूवी को बनाने में 250 मिलियन डॉलर्स यानी कि करीब 2000 करोड़ रुपए का खर्च आया है। दिलचस्प बात यह है कि फिल्म अवतार का कॉन्सेप्ट एक सपने से आया था। जेम्स कैमरून की मां शर्ली कैमरून ने एक सपना देखा था जिसमें उन्होंने एक नीले रंग की लड़की को देखा जिसकी लंबाई करीब बारह फीट थी। मां ने जेम्स को यह सपना सुनाया तो उन्हें एक ऐसे ग्रह की कहानी का आइडिया आया जिस पर नीले रंग के लोग रहते हैं जिनकी ऊंचाई यानी कि लंबाई करीब दस से बारह फीट होती है। वहीं दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है Jio के 5G को लेकर। जानकारी के मुताबिक एप्पल के नए iOS 16.2 वर्जन के साथ ही बीते रोज रिलायंस Jio ने आईफोन्स के लिए Jio ट्रू 5G service पेश कर दी है। Jio कंपनी ने कहा है कि आईफोन 12 और इसके बाद के सभी iPhone users Jio true 5G के साथ अनलिमिटेड डेटा का लाभ उठा सकते हैं। आसान शब्दों में कहें तो एप्पल के iOS 16.2 वर्जन के साथ भारत में आईफोन यूजर्स को 5G beta version का एक्सेस मिल गया है। वहीं स्टेबल वर्जन को कुछ दिनों के बाद उपलब्ध कराया जा सकता है। वहीं दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है सिगरेट पीने और तंबाकू खाने वालों के लिए। जानकारी के मुताबिक दिल्ली एम्स में सिगरेट पीने या तंबाकू खाने पे बैन लगा दिया गया है। बताया गया अब अगर कोई धूम्रपान करता हुआ पकड़ा गया तो जुर्माने के तौर पर उससे दो सौ रूपए लिए जाएंगे। वहीं अगर एम्स के कर्मचारियों ने धूम्रपान करने की कोशिश की तो ऐसे कर्मचारियों को अपनी नौकरी से भी हाथ धोना पड़ सकता है। वहीं दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है इंडिया के एक बेहतरीन मिसाइल को लेकर। जानकारी के मुताबिक इंडिया ने बीते गुरुवार को अग्नि फाइव बैलिस्टिक मिसाइल का रात में परीक्षण किया यानी कि टेस्ट किया और ये परीक्षण सफल रहा है। बताया गया एटमी ताकत वाली ये मिसाइल 5000 किलोमीटर तक सटीक निशाना लगा सकती है। साथ ही ये जानकारी दी गई है अग्नि फाइव मिसाइल को कुछ नई तकनीकों से लैस किया गया था, इसकी वजह से अब वो पहले से हल्की हो गई है। यही वजह है कि मिसाइल का परीक्षण करना पड़ा। वहीं दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है बिहार में टीचरों के बर्खास्त को लेकर। जानकारी के मुताबिक बिहार में सरकारी स्कूलों में फर्जी प्रमाण पत्र के जरिए नौकरी पाने वाले सतहत्तर हजार सत्तावन शिक्षकों को बर्खास्त किया जाएगा यानी कि नौकरी से निकाला जाएगा। साथ ही इन शिक्षकों पर एफ I R भी दर्ज की जाएगी। बताया गया है सरकारी स्कूलों में फर्जी प्रमाण पत्र के आधार पर बहाल होने वाले यानी कि नौकरी पाने वाले शिक्षकों पर अन्वेषण ब्यूरो लगातार कार्रवाई कर रही है। वहीं दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है फिल्म पठान के विवाद को लेकर। जानकारी के मुताबिक शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण की आने वाली फिल्म पठान का अयोध्या का संत समाज भी विरोध कर रहा है। बताया गया है इसी कड़ी में हनुमानगढ़ी के महंत राजू दास ने कहा है जिस थिएटर में ये फिल्म लगे उसे फूंक दो। साथ ही कहा दुष्टों के साथ दुष्टता का ही आचरण करना चाहिए। दोस्तों, आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, दरअसल पठान मूवी के गाने बेशरम रंग में दीपिका भगवा रंग की बिकनी पहने हुए है। वहीं इस गाने में शाहरुख खान और दीपिका ने बहुत ही बोल्ड सीन दिए हैं, तो दीपिका के भगवा रंग की बोल्ड ड्रेस पहनने पर ही विवाद हो रहा है। वहीं अब विरोध करने वालों पर शाहरुख खान का जवाब भी आया है। शाहरुख खान ने कहा है, दुनिया चाहे कुछ भी करे, हम जैसे लोग सकारात्मक रहेंगे। साथ ही में शाहरुख खान ने यह भी कहा कि मैंने कहीं पढ़ा था कि नेगेटिविटी सोशल मीडिया की खपत को बढ़ाती है। इस तरह की कोशिशें कलेक्टिव नैरेटिव को विभाजित और विनाशकारी बनाती हैं। आसान शब्दों में कहें तो शाहरुख खान ने बिना किसी का नाम लिए अपने विरोधियों को जवाब दिया है। इसी से जुड़ी एक और खबर आ रही है, देखें अपनी स्क्रीन पर। फीफा वर्ल्ड कप में पठान मूवी को प्रमोट करेंगे शाहरुख खान। किंग खान ने वीडियो शेयर कर खुद किया है कंफर्म। जानकारी के मुताबिक उन्होंने अनाउंसमेंट की है कि 18 दिसंबर को फीफा वर्ल्ड कप के फाइनल के दिन वो वहां के स्टूडियो में मौजूद रहेंगे। आसान शब्दों में कहें तो आने वाले 18 दिसंबर को कतर में जो फीफा का वर्ल्ड कप होने वाला है उसमें ही शाहरुख खान की मूवी पठान को प्रमोट किया जाएगा। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है नकली शराब से हुई मौतों को लेकर। दोस्तों आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, बिहार के छपरा में जहरीली शराब की वजह से अब तक छियालीस लोगों की जान जा चुकी है। हालांकि बताया गया है ये सरकारी आंकड़ा नहीं है। सरकारी आंकड़े के तहत छब्बीस लोगों की मौत की जानकारी दी गई है और बताया गया है तीस मरीजों का इलाज चल रहा है जिनकी हालत गंभीर है, यानी कि मौतों की संख्या और बढ़ सकती है। आसान शब्दों में कहें तो ये बताने की कोशिश की जा रही है कि सरकार मौतों के आंकड़े को छुपा रही है। वहीं अब इस पूरे मामले पर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का भी बयान आया है। उन्होंने कहा है जो शराब पिएगा वो मरेगा। जाहिर बात है उनके इस बयान को भी विवाद की नजरों से देखा जा रहा है। दोस्तों आप भी इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि नीतीश कुमार का ऐसा बोलना क्या सही है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है चीन और अमेरिका को लेकर। जानकारी के मुताबिक राष्ट्रीय सुरक्षा का हवाला देते हुए अमेरिका की सीनेट ने एक बिल पास किया है। बताया गया इस बिल में यानी कि इस नए कानून में सरकारी कर्मचारियों के टिकटॉक इस्तेमाल करने पर बैन लगाने की बात कही गई है। बताया गया अमेरिकी अधिकारियों और दोनों मुख्य पार्टियों के नेताओं ने टिकटॉक के काम करने के तरीके को लेकर कई तरह के सवाल उठाए हैं। बाकी दोस्तों शायद आप जानते होंगे कि टिकटॉक ऐप अपने देश में पहले ही बैन हो चुका है और ये जल्दी अब अमेरिका में भी बैन हो सकता है। हालांकि फिलहाल ये बैन केवल सरकारी कर्मचारियों के लिए लगाई जाएगी। साथ ही बताया गया अमेरिका में टिकटॉक की जांच हो रही है। आसान शब्दों में कहें तो आने वाले दिनों में ऐसा भी हो सकता है कि पूरे देश में इसे सभी लोगों के लिए ही बैन कर दिया जाए। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है petrol और डीजल वाली गाड़ियों को लेकर। जानकारी के मुताबिक हिमाचल प्रदेश में अगले पाँच साल में petrol और डीजल से चलने वाली सभी सरकारी गाड़ियां हटा दी जाएंगी। बताया गया इनकी जगह इलेक्ट्रिक गाड़ियों का इस्तेमाल किया जाएगा, यानी कि बिजली से चार्ज होकर चलने वाली गाड़ियों का। दोस्तों आपको बता दें ये बात हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने की है। उन्होंने कहा है तीन जिलों में ग्रीन सिटी पायलट प्रोजेक्ट शुरू किया जाएगा। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है एप्पल के वॉच को लेकर। जानकारी के मुताबिक नवभारत टाइम्स की तरफ से ये जानकारी साझा की गई है और बताया गया है कि नब्बे हजार वाली एप्पल की अल्ट्रा वॉच केवल छब्बीस सौ रूपए में मिल रही है। नवभारत टाइम्स के इस आर्टिकल में बताया गया है इस वॉच को खरीदने के लिए आपको कोई स्पेशल काम करने की जरूरत नहीं है। बताया गया एप्पल की ये वॉच इतने सस्ते में आपको फेसबुक मार्केट प्लेस में नजर आएगी। बताया गया यहाँ पे कई विज्ञापन पोस्ट किए गए हैं जिनमें एप्पल वॉच अल्ट्रा की कीमत छब्बीस सौ रूपए बताई गई है। बाकी दोस्तों हमारी आपको सलाह है इस तरह की कोई भी अटपटी शॉपिंग करने से पहले सावधानी बरतें और सतर्क रहें। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है लव जिहाद को लेकर। जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश में लव जिहाद के मामलों को रोकने के लिए वहां के गृह मंत्री ने एक बड़ी बात कही है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि मैरिज ब्यूरो और शादी कराने वाली संस्थाओं को लड़के लड़की के डॉक्यूमेंट का पुलिस वेरिफिकेशन कराना चाहिए। साथ ही गृह मंत्री ने कहा है ये काम वे शादी से पहले ही कर लें। असल में गृह मंत्री ने भोपाल में आधार कार्ड में नाम बदलकर शादी करने का मामला सामने आने के बाद ये बात कही है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है हम लव जिहाद को रोकने के लिए गंभीरता से विचार कर रहे हैं। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है ट्रेन में भयंकर आग लगने को लेकर। जानकारी के मुताबिक झारखंड के झरिया इलाके के पाथरडीह रेलवे स्टेशन के यार्ड में खड़ी एक सवारी ट्रेन में अचानक आग लग गई। ट्रेन के कई डिब्बे धू धू करके जलने लगे। बताया गया है कई चीजें जलकर पूरी तरह से खाक हो गई हैं। हालांकि फिलहाल आग लगने का कारण साफ नहीं हो पाया है, लेकिन रेलवे के अधिकारी जांच में जुटे हुए हैं। दोस्तों अगली खबर के बारे में बताने से पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल Sab Kuchh Sekho Jano पर अभी एक इनामी ऑफर चल रहा है, जिसके तहत हर गुरुवार को किसी एक यूजर को इनमें से कोई एक गिफ्ट दिया जा रहा है, जिसे आप अभी अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं। दोस्तों इस इनामी ऑफर में हिस्सा लेना बड़ा ही आसान है। इस मुख्य समाचार के वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है। साथ ही दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल Sab Kuchh Sekho Jano को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबाना है। बेल का आइकन दबाना सबसे मेन है। अगर आपने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है और बेल का आइकन नहीं दबाया है तो आप इसे ध्यान से ऑन कर लें। वहीं दूसरा काम है इसी वीडियो को लाइक और शेयर करना। तो जो भी यूजर इन कामों को करेंगे तो इन्हीं में से किसी एक विनर को हर गुरुवार को इनमें से कोई एक गिफ्ट दिया जाएगा। आसान शब्दों में कहें तो हर गुरुवार को एक नए विनर का ऐलान किया जाएगा। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है महिला आयोग के एक नोटिस को लेकर। जानकारी के मुताबिक देश की राजधानी दिल्ली में लड़की पे तेजाब से हुए हमले के मामले में दिल्ली महिला आयोग ने ई कॉमर्स कंपनी अमेजन साथ ही में फ्लिपकार्ट को नोटिस भेजा है। दिल्ली महिला आयोग के अध्यक्ष ने इन दोनों ही कंपनियों के सीईओ को खत लिखा है और कहा है कि महिला आयोग को पता चला है कि अमेजन और फ्लिपकार्ट पर तेजाब वगैरह आसानी से मिल जाता है, जो कि अवैध है। इसी की वजह से महिला आयोग ने दोनों ही कंपनियों को नोटिस भेजते हुए जवाब मांगा है। वैसे दोस्तों आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें अभी हाल ही में दिल्ली में बीते बुधवार सुबह सत्रह साल की एक लड़की के चेहरे पर तेजाब फेंक दिया गया था। फिलहाल अभी लड़की की हालत गंभीर है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है कियारा आडवाणी और मोहित रैना को लेकर। जानकारी के मुताबिक कियारा आडवाणी जल्दी डायरेक्टर विजय लालवानी की आने वाली फिल्म में काम करती हुई नजर आएंगी। बताया गया ये एक हाईएस्ट थ्रिलर फिल्म है जिसका टाइटल यानी कि मूवी का नाम लंब होगा। ताजा जानकारी के मुताबिक अब इसी कड़ी में ये खबरें आ रही हैं कि इस मूवी में कियारा आडवाणी के अपोजिट फेमस टीवी सीरियल देवों के देव महादेव में जिन्होंने शंकर जी का किरदार निभाया है यानी कि मोहित रैना नजर आने वाले हैं। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है नासा के जेम्स वेब टेलीस्कोप को लेकर। ताजा जानकारी के मुताबिक नासा के सबसे शक्तिशाली जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने अभी हाल ही में कमाल की खोज की है। बताया गया इस टेलीस्कोप के जरिए नासा के वैज्ञानिकों को आठ और दस अरब साल पुरानी दो आकाश गंगाएं मिली हैं, यानी कि गैलेक्सीज। बताया गया है दूसरी गैलेक्सी उन्नीस अरब प्रकाश वर्ष दूर है। आसान शब्दों में कहें तो अगर आपके पास कोई ऐसी गाड़ी हो या कोई ऐसा विमान हो जो कि लाइट की स्पीड से चलता हो, यानी कि हर सेकंड में लगभग तीन लाख किलोमीटर का सफर करता हो, तो इतने तेज विमान से सफर करने के बावजूद भी जो दस अरब साल पुरानी गैलेक्सी खोजी गई है वहां पर आपको पहुंचने में उन्नीस अरब साल लगेंगे। जाहिर बात है, इस तरह की कैलकुलेशन सुनने के बाद दिमाग झन्ना जाता है। बाकी दोस्तों आप ज्यादा जानकारी प्राप्त करने के लिए नासा की ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है गुजरात में जीते हुए मुस्लिमों के चुनाव को लेकर। दोस्तों वैसे आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें गुजरात में मुस्लिमों की आबादी करीब नौ पॉइंट सड़सठ फ़ीसदी है। बताया गया एक सौ बयासी सीटों वाली विधानसभा में 2017 विधानसभा चुनाव में तीन मुस्लिम कैंडिडेट को जीत मिली थी, लेकिन अभी हाल ही में 2022 में जो विधानसभा का चुनाव हुआ गुजरात में, उसमें केवल एक ही मुस्लिम कैंडिडेट जीत पाया। बताया गया विधायक चुने गए इकलौते मुस्लिम कैंडिडेट इमरान खेड़ावाला कांग्रेस से हैं। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है राफेल लड़ाकू विमान को लेकर। जानकारी के मुताबिक फ्रांस से खरीदे गए छत्तीस राफेल विमानों में से अंतिम विमान भी बीते गुरुवार को इंडिया की जमीन पर उतर गया। इसके उतरने के साथ ही फ्रांस से इंडिया आने वाली राफेल की ये खेप पूरी हो गई है। वायुसेना ने ये जानकारी बीते गुरुवार को खुद दी है ट्वीट के जरिए। ट्वीट में कहा गया है कि फीड ड्राई पैक पूरा हो गया है, यानी कि दोस्तों अब अपने देश में छत्तीस राफेल लड़ाकू विमान हो गए हैं। वैसे आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, इंडिया ने सन 2016 में फ्रांस से छत्तीस राफेल फाइटर प्लेन खरीदने के लिए करीब उनसठ हजार करोड़ रुपए का समझौता किया था। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है देश के सबसे महंगे इलेक्ट्रिक स्कूटर को लेकर। जानकारी के मुताबिक बीएमडब्ल्यू मोटरराइड इंडिया जल्दी भारत में अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर CE zero four को लॉन्च करने वाली है। बताया गया इस स्कूटर की कीमत 20 लाख रुपए के करीब हो सकती है। बताया गया ये स्कूटर एक बार चार्ज होने पर एक सौ उनतीस किलोमीटर की रेंज देगी। साथ ही बताया गया इस स्कूटर को फास्ट चार्जर के जरिए एक घंटे चालीस मिनट में फुल चार्ज किया जा सकता है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है शेयर बाजार को लेकर। जानकारी के मुताबिक शेयर बाजार में हफ्ते के चौथे दिन यानी कि बीते गुरुवार को सेंसेक्स में आठ सौ अठहत्तर अंकों की गिरावट देखने को मिली, इकसठ हजार सात सौ निन्यानवे रुपए पे बंद हुआ। हालांकि वहीं निफ्टी अठारह हजार चार सौ चौदह के स्तर पे पहुंच गया है। टॉप गेनर में ब्रिटानिया, हीरो मोटोकॉर्प और एनटीपीसी के शेयर रहे। वहीं टॉप लूजर में टेक महिंद्रा, टाइटन और इन्फोसिस के शेयर रहे। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है घर का किराया पचास फीसदी बढ़ने को लेकर। हालांकि दोस्तों आप घबराए नहीं, असल में ये खबर ऑस्ट्रेलिया से आई है। जानकारी के मुताबिक अभी सैलानियों के आने के चलते होटल वगैरह के किराए में पचास फीसदी की बढ़ोतरी देखी गई है। हालांकि दोस्तों इतनी महंगाई होने के बावजूद भी यूरोप के लोगों को यहाँ पे घूमना और रहना सस्ता लग रहा है। वैसे आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें अभी यूरोपीय देशों में महंगाई अपने चरम पर है, खास करके रूस और यूक्रेन के युद्ध के चलते। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है ट्रेन से हुए एक बड़े हादसे को लेकर। जानकारी के मुताबिक यूपी के गाजियाबाद में एक दर्दनाक हादसा हुआ है, यानी कि शॉर्ट वीडियो बनाने में पद्मावत एक्सप्रेस ट्रेन से कटकर पति पत्नी समेत तीन लोगों की मौत हो गई है। बताया गया है ये तीनों ही लोग पटरी के बीच में खड़े होकर शॉर्ट वीडियो बना रहे थे। साथ ही बताया गया है ये लोग इतने बिजी थे कि उन्हें न तो ट्रेन की हेडलाइट दिखाई दी और न ही हॉर्न सुनाई दिया। तो अगली बड़ी खबर आ रही है बैंकों की एफडी की ब्याज दर को लेकर। जानकारी के मुताबिक आरबीआई के रेपो रेट बढ़ाने के बाद अब बैंकों ने भी फिक्स्ड डिपॉजिट यानी कि एफडी पे ज्यादा ब्याज देना शुरू कर दिया है। हाल ही में देश के सबसे बड़े बैंक यानी कि sbi, साथ ही में एचडीएफसी, साथ ही में येस बैंक, कोटक महिंद्रा और इंडियन ओवरसीज बैंक ने एफडी की ब्याज दरों में बदलाव किया था। आसान शब्दों में कहें तो देश के कई बड़े बैंकों ने एफडी पे मिलने वाले ब्याज को बढ़ा दिया है। तो अभी आपको दो साल की एफडी पे इतना ब्याज मिलेगा जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। यहाँ पर आपको पांच बैंकों की ब्याज दरें दिखाई जा रही हैं। ऐसे ही अभी तीन साल की एफडी पे इतना ब्याज मिल रहा है जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। ऐसे ही पांच साल की एफडी पे इतना ब्याज मिल रहा है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है सोना चांदी के दाम को लेकर। जानकारी के मुताबिक सोने के दाम में पाँच सौ रुपए की बढ़ोतरी हुई है। इस बढ़ोतरी होने के बाद अब आपको दस ग्राम सोना पचपन हजार चालीस रुपए में मिलेगा। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है सुप्रीम कोर्ट के एक बड़े फैसले को लेकर। जानकारी के मुताबिक देश के सबसे बड़े कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने अभी हाल ही में बीते गुरुवार को गोधरा कांड के एक दोषी फारूक को जमानत दे दी है। असल में उम्र कैद की सजा के खिलाफ दोषी की अपील 2018 से सुप्रीम कोर्ट में लंबित थी। हालांकि बीते गुरुवार को उसको जमानत दे दी गई। साथ ही इस बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फारूक 2004 से जेल में है, यानी वो पिछले 17 साल जेल में रह चुका है, इसीलिए उसे जमानत दी गई है। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है नोकिया के एक नए बजट स्मार्टफोन को लेकर। जानकारी के मुताबिक नोकिया कंपनी ने अपना एक नया बजट स्मार्टफोन C31 launch कर दिया है। जानकारी के मुताबिक इसमें तीन जीबी रैम के साथ बत्तीस जीबी की स्टोरेज मिलती है और इस फोन के डिस्प्ले का साइज छह पॉइंट सात इंच है। वहीं फोटोग्राफी के लिए फोन में ट्रिपल रियर कैमरा का सेटअप दिया गया है। आपको बता दें इस फोन की शुरुआती कीमत नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए रखी गई है। बाकी दोस्तों आप ज्यादा जानकारी के लिए नोकिया की ऑफिशियल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। वहीं दोस्तों अगली बड़ी खबर आ रही है दैनिक भास्कर द्वारा सरकार से पूछे गए सवाल को लेकर। जानकारी के मुताबिक दैनिक भास्कर पे एक आर्टिकल को साझा किया गया है। इसमें इंडिया और चीन की सेना के बीच जो अभी हाल ही में तवांग में झड़प हुई थी, उस मुद्दे से जुड़े हुए कुछ सवाल पूछे गए हैं। एक बड़ा सवाल तो ये पूछा गया है कि जब अपने देश के जवान मामूली घायल हैं तो फिर ये छह दिन से अस्पताल में भर्ती क्यों हैं? असल में अभी हाल ही में सरकार की तरफ से बताया गया था कि दोनों सेना के बीच जो झड़प हुई है उसमें अपने देश के जवानों को बहुत मामूली चोटें आई हैं। इसी की वजह से दैनिक भास्कर ने पूछा है कि जब चोटें मामूली आई हैं तो फिर अपने देश के ये जवान इतने दिनों से अस्पतालों में भर्ती क्यों हैं? वहीं दूसरा सवाल ये पूछा गया है कि जब अगर सैनिकों की हालत गंभीर नहीं थी तो उन्हें एयरलिफ्ट कर यानी कि विमान के जरिए जल्दबाजी में 400 किलोमीटर दूर गुवाहाटी बेस हॉस्पिटल में क्यों लाया गया। साथ ही एक और सवाल पूछा गया है कि 9 दिसंबर की सुबह जब झड़प हुई तब से लेकर 15 दिसंबर तक यानी कि 6 दिन बीत चुके हैं, इसके बावजूद भी सैनिक अस्पताल में एडमिट क्यों हैं? साथ ही चौथा सवाल ये पूछा गया कि सरकार या सेना फिर अस्पताल इन सैनिकों के हेल्थ की जानकारी साझा क्यों नहीं कर रही है, कितने सैनिक घायल हुए हैं, इनकी संख्या कितनी है, ये पूरी बातें साफ साफ क्यों नहीं बताई जा रही हैं। साथ ही एक और सवाल पूछा गया है कि चौदह दिसंबर को तवांग के नाम पे दो साल पुराना एक वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हुआ तो सरकार और सेना की तरफ से अभी तक इस पर कोई आधिकारिक बयान क्यों नहीं आया है। उम्मीद करते हैं इससे आपको काफी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.